Hello friends, welcome to my YouTube channel Study Geography. I hope you are doing great. आज हम लोग बात करेंगे नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि vacancy है परमानेंट बेसिस पे। इसमें बहुत सारे पोस्ट हैं जिसके लिए आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी आपका कोई ग्रेजुएशन हो या फिर मास्टर डिग्री हो या फिर मास्टर ग्रेजुएशन नहीं है, सिर्फ टेन प्लस टू है, तो भी अगर आपके पास थोड़ा सा कंप्यूटर का नॉलेज है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। बहुत सारे पोस्ट हैं, कुछ पोस्ट पे तो लेवल टेन का पे स्केल है, यानी कि आपको सैलरी जो मिलेगी वो assistant professor के बराबर की सैलरी मिलेगी। कुछ पोस्ट में आ, जो एक्सपीरियंस है उसे मैंडेटरी नहीं किया गया है, सिर्फ डिज़ायरेबल है, किसी में एक्सपीरियंस मांगा ही नहीं गया है। तो सारी vacancy को हम लोग देखेंगे, सारे पोस्ट को देखेंगे हम लोग। और एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो एप्लीकेशन फ़ी काफ़ी नॉमिनल है और जो वुमेन है और पीडब्ल्यूडी हैं उनके लिए तो कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं है। वो फॉर्म को फ्री में भर सकते हैं, यानी कि उन्हें कोई भी फ़ी नहीं देना है, सिर्फ फॉर्म को फिल कर देना है, ऑनलाइन सबमिट कर देना है। ठीक है, तो चलिए हम लोग रीड आउट करते हैं कि vacancy में क्या क्या पोस्ट हैं और उसका पे लेवल क्या है और जो क्वालिफिकेशन है वो क्या क्या है। अगर आप क्वालिफिकेशन को फुलफ़िल करते हैं और इंटरेस्टेड हैं तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए। तो चलिए नोटिफिकेशन को रीड आउट करते हैं। इस चैनल पे आपको पीएचडी एडमिशन के नोटिफिकेशन की सारी डिटेल्स दी जाती है। assistant professor की vacancy, teaching post की recruitment, non teaching post के recruitment को कवर किया जाता है, सारी डिटेल्स दी जाती है। इसके अलावा पीएचडी एंट्रेंस का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपके लिए अवेलेबल है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। एनटीए नेट का previous year question paper available है, उसे भी जाके आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग नोटिफिकेशन को रीड आउट करते हैं। फ्रेंड्स, ये जो vacancy है ये आई हुई है राजधानी कॉलेज राजा गार्डन से, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का डीयू का एफिलिएटेड कॉलेज है और ये न्यू दिल्ली में ही लोकेटेड है। तो चलिए हम लोग पोस्ट देख लेते हैं। ये ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट किया गया है और ये परमानेंट बेस पे है। ये non teaching post के लिए है, ठीक है, कॉलेज में ही रहेगा आपका, लेकिन non teaching post है। इसमें जो पहला पोस्ट दिया गया है वो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का है। इसमें जो सीटों की संख्या है वो पीडब्ल्यूडी के लिए एक सीट है और इसके जो एज लिमिट दिया गया है वो पैंतीस साल है और एसेंशियल क्वालिफिकेशन यानी कि ये आप होना ज़रूरी है। तो इसमें गुड एकेडमिक रिकॉर्ड होना चाहिए आपका, मास्टर डिग्री होना चाहिए विथ 55% मार्क्स के साथ, या फिर ग्रेडिंग पॉइंट है आपका तो बी ग्रेड का होना चाहिए। ये एसेंशियल है, आपका मास्टर डिग्री इसमें होना ही चाहिए। डिज़ायरेबल देख सकते देख लेते हैं, इसमें अगर हो तो आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा, वेटेज मिलेगा, अगर नहीं है तो भी आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका।
एलएलबी हो या एमबीए हो या सीए हो या आईसीडब्ल्यूए हो या एमसीए हो या एमफिल या पीएचडी क्वालिफिकेशन होना चाहिए, ठीक है। ये डिज़ायरेबल है, एसेंशियल नहीं है। आ, आप अगर मास्टर डिग्री हैं 55% मार्क्स के साथ तो आप इसकी इस पोस्ट के लिए फॉर्म को फिल कर सकते हैं। देन जो दूसरा पोस्ट दिया गया है वो सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए दिया गया है। इसमें अनरिजर्व के लिए एक सीट दी गई है। इसमें जो क्वालिफिकेशन दिया गया है इसमें मास्टर सॉरी आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए और तीन साल का एक्सपीरियंस दिया गया है। आपका जो एक्सपीरियंस होना चाहिए ये प्राइवेट सेक्रेटरी में हो या पर्सनल असिस्टेंट में हो या स्टेनोग्राफर हो या एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट हो या एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी किसी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में होना चाहिए या फिर किसी यूनिवर्सिटी में या किसी ऑटोनोमस बॉडीज़ में होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में आपका टेस्ट स्किल भी दिया गया है, जैसे कि आपका टाइपिंग स्पीड वगैरह यहाँ पे लिया जाएगा, ठीक है। डिज़ायरेबल दिया गया है, आपका डिप्लोमा हो कंप्यूटर एप्लीकेशन में तो आपको वेटेज दिया जाएगा। देन जो नेक्स्ट पोस्ट दिया गया है वो सीनियर असिस्टेंट का दिया गया है। इसमें एसेंशियल दिया गया है कि आपका ग्रेजुएशन हो या पोस्ट ग्रेजुएशन हो यूनिवर्सिटी के द्वारा और कंप्यूटर नॉलेज हो, ठीक है। इसमें जो पे लेवल है वो सिक्स है। ऊपर के जो पे लेवल थे सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के वो पे लेवल सेवन है और एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का है जो वो पे लेवल टेन है, ठीक है। पे लेवल टेन में assistant professor का होता है, यानी कि आपका सत्तावन अट्ठावन हज़ार लगभग होता है। इसके बाद में देख लेते हैं हम लोग नेक्स्ट जो कि असिस्टेंट के लिए है, पे लेवल फोर है यहाँ पे और टोटल सीटों की संख्या एक है। जो मिनिमम एज लिमिट है, मैक्सिमम एज लिमिट है वो तीस साल है, अपर एज लिमिट है ये, ठीक है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन दिया गया है, इसमें आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में हो और आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। जूनियर असिस्टेंट दिया गया है, इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपका दिया गया है कि आपका टेन प्लस टू होना चाहिए, ठीक है। और आपका टाइपिंग स्पीड इंग्लिश और हिंदी में पैंतीस, इंग्लिश में होना चाहिए पैंतीस और जो है हिंदी में होना चाहिए तीस वर्ड पर मिनट, ठीक है। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट दिया गया है कंप्यूटर के लिए, इसमें आपका बीई हो या बीटेक हो कंप्यूटर साइंस में या कंप्यूटर इंजीनियरिंग में या कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स हो, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में होना चाहिए, ठीक है। या फिर आपका एमसीए हो या एमएससी होना चाहिए कंप्यूटर साइंस में, तो आप सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके अलावा दिया गया है लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए जो कि केमिस्ट्री में होगा, तो आपका टेन प्लस टू हो केमिस्ट्री में, मतलब टेन प्लस टू में केमिस्ट्री होना चाहिए या फिर आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए केमिस्ट्री में, जो है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। लेबोरेटरी असिस्टेंट दिया गया है फिजिक्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो इसी सब्जेक्ट में आपका टेन प्लस टू हो या फिर ग्रेजुएशन हो।
लेबोरेटरी दिया गया है, अटेंडेंट में केमिस्ट्री है, इसमें भी आपका टेंथ होना चाहिए, कम से कम टेन हो तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। लेबोरेटरी अटेंडेंट दिया गया है जो कंप्यूटर में, तो इसमें भी आपका अगर टेंथ है कंप्यूटर में तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। लेबोरेटरी अटेंडेंट दिया गया है फिजिक्स एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में, इसमें भी जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो आपका सिर्फ मैट्रिकुलेशन है। इसके बाद में दिया गया है लेबोरेटरी अटेंडेंट, जिसमें आपका टेंथ ही होना चाहिए। अगर आपका मैट्रिकुलेशन है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं नीचे कुछ नोट्स करके दिया गया है। एप्लीकेशन फ़ी आप देख सकते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी जो है वो पाँच सौ रुपया दिया गया है। Unreserved OBC EWS category के लिए दो सौ रुपया है एससी एसटी कैंडिडेट के लिए, और कोई भी फ़ी यहाँ पे नहीं है वुमेन कैंडिडेट के लिए और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए। ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म को आप फिल कर सकते हैं। यूनिवर्सिटी का जो वेबसाइट है वहाँ वेबसाइट पे जाके आप वहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आपको एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन ही फिल करना होगा, मेल या फैक्स के द्वारा इसे कंसीडर नहीं किया जाएगा। ठीक है, अब चलिए देख लेते हैं selection process क्या होगा। selection process आपका रहेगा, रिटन टेस्ट होगा और इंटरव्यू होगा। ठीक है, जैसे हम लोग एक पोस्ट के लिए देख लेते हैं, ये एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए है, तो इसमें आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट में दो पेपर होगा, एक होगा मल्टीपल क्वेश्चन रहेंगे इसमें और जो सेकंड होगा वो डिस्क्रिप्टिव रहेगा। ठीक है, जो फर्स्ट पेपर रहेगा वो दो घंटे का रहेगा, सौ क्वेश्चन आएंगे, सॉरी डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे और डेढ़ सौ मार्क्स का होगा। ठीक है, और जो सेकंड पेपर होगा डिस्क्रिप्टिव होगा, वो भी दो घंटे का होगा और डेढ़ सौ मार्क्स के होंगे और डेढ़ सौ मार्क्स के आपके इंटरव्यू होंगे। ठीक है, यानी कि टोटल चार सौ पचास मार्क्स पे आपका सिलेक्शन होगा, यानी कि मैक्सिमम चार सौ पचास होगा। ठीक है, और यहाँ पे एक घंटे पे पंद्रह मिनट एक्स्ट्रा दिया जाएगा पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए। अब आपका सिलेबस क्या रहेगा वो भी देख लीजिए। जो रिटन टेस्ट होगा उसमें आपका जो फर्स्ट पेपर रहेगा वो जनरल स्टडीज़ रहेगा, सेकंड पेपर रहेगा educational administrator administration and management में। ठीक है, जो फर्स्ट पेपर है उसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे। सिलेबस देख लीजिए क्या क्या रहेगा। जो फर्स्ट पेपर आएगा उसमें जनरल स्टडीज़ रहेगा, जनरल साइंस, करंट इवेंट्स और नेशनल एंड इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस रहेगा, हिस्ट्री ऑफ इंडिया रहेगा, इंडियन नेशनल मूवमेंट रहेगा, इंडियन एंड वर्ल्ड Geography रहेगा, इंडियन पॉलिटी एंड इकोनॉमिक्स रहेगा, जनरल मेंटल एबिलिटी रहेगी। ठीक है, अब इसमें जो जैसे फर्स्ट पेपर में जो जो टॉपिक दिया गया है उसे भी डिस्क्राइब किया गया है कि किस किस पोर्शन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये जो पीडीएफ है आपको मेरे telegram chanal पे मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके रीड आउट कर लीजिए। जिस भी फॉर्म को आप, जिस भी पोस्ट के लिए आप फॉर्म फिल कर रहे हैं उस पोस्ट में जो रिटन टेस्ट होगा या इंटरव्यू होगा उसका सिलेबस वगैरह आप देख लीजिएगा अच्छे से कि एग्ज़ाम कैसे होगा और सिलेबस क्या रहेगा।
ये सेकंड पेपर का भी डिस्क्रिप्टिव टाइप जो रहेगा उसका भी सिलेबस दिया गया है, सारे पॉइंट आप देख लीजिएगा। ये सीनियर पर्सनल असिस्टेंट के लिए दिया गया है कि फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर में क्या क्या आएगा, ठीक है। ये जो पीडीएफ है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके अपने पोस्ट के लिए जो selection process है उसे ज़रूर देख लीजिएगा। अब चलिए हम लोग देख लेते हैं कि जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का वो क्या है। फ्रेंड्स, ये जो वैकेंसी है ये पहले भी आई हुई है, इसे फिर से रीओपन किया गया है और 22 जनवरी को ये न्यूज़ में भी आया हुआ था। यहाँ आप देख सकते हैं इसकी जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की वो दिया गया है आपका ग्यारह फरवरी 2022 रात बारह बजे के पहले आप फॉर्म को फिल कर लीजिएगा। ग्यारह ग्यारह फरवरी तक आपका लास्ट डेट है, उसके पहले ही आप फॉर्म को फिल कर लें। अगर आप एलिजिबल हैं और इंटरेस्टेड हैं तो आप ज़रूर फॉर्म फिल कर लीजिए, ये अच्छा मौका है। एप्लीकेशन फ़ी भी बहुत ज़्यादा नहीं है और सिलेक्शन आपका रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के बेस पे हो रहा है, तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है। फ्रेंड्स, यूनिवर्सिटी का जो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है वो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके फॉर्म को फिल कर सकते हैं ऑनलाइन। और जो पीडीएफ है वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, उसका लिंक जो है वो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप रीड आउट कर सकते हैं या फिर वेबसाइट से ही जाके आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके वहाँ भी आप रीड आउट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, कोई क्वेरी हो या कोई सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में मिल लिख सकते हैं। वीडियो को शेयर करिएगा और वीडियो को सब्सक्राइब करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you.